हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है सितंबर की तेरह तारीख और आज मैं आपसे अपना प्लांट शॉपिंग का वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए मेरे चैनल को। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कुछ दिनों से मैंने आपसे वीडियो शेयर नहीं किया हुआ था क्योंकि मैं बाहर थी, तीज त्यौहार मनाने अपने मायके गई थी और कल ही वापस आना हुआ। कुछ प्लांट्स मैंने ख़रीदे हैं, वही आपसे शेयर करूँगी आज। उससे पहले मेरे नीचे पोर्च में लगे हुए कुछ फ्लावर्स प्लांट, कुछ शो प्लांट देख लीजिए। उनकी कंडीशन चार दिनों में कैसे हुई है, चार दिन मैं बाहर थी। और यहाँ पर मेंडेविला वाइन देख रहे हैं आप, इसको मैं टेरिस पे ले जाऊँगी। और बारिश हो रही है हमारे यहाँ, अभी कंटिन्यू बारिश हो रही है। आज तो सुबह से ही पानी गिर रहा है हमारे यहाँ, अभी दोपहर के बारह बजे हैं। और इस तरफ देखिए, ये सारे जरबेरा के प्लांट को मैंने रखा हुआ है। और ये देख रहे हैं वो पेंटास की कटिंग है और कोलियस की, जिसका वीडियो मैंने आप लोग से शेयर भी किया था, शॉर्ट वीडियो। और सारे कटिंग्स बहुत अच्छे से चल गए हैं। और ये मेरा रात रानी का प्लांट है। प्लांट शॉपिंग छोटा सा है, इसलिए मैं आपको अपना पोर्च गार्डन का व्यू भी दिखाते हुए जा रही हूँ फ्रेंड्स, तो ज़रूर देखिएगा और कैसे हैं मेरे प्लांट्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए यहाँ पर जिरेनियम का प्लांट भी अच्छे से चल रहा है। और इस तरफ भी देखिए सारे प्लांट्स लगे हुए हैं, ब्लू डेज आप देख सकते हैं। और ये हमारा बेबी टीयर्स है, ये टेंगल हार्ट है और टर्टल वाइन है। और यहाँ पर स्वीट पोटैटो वाइन है और ये वंडरिंग जो है, हैंगिंग बास्केट का बहुत ही बेस्ट प्लांट होता है स्वीट जो वंडरिंग जो होता है वो। और ये मेरा पोथोस है, आप देख सकते हैं। बारिश हो रही है तो मैंने सारे जो गमले हैं उनको बारिश का पानी मिले इसलिए मैंने बाहर निकाल दिया है। आप देख सकते हैं स्पाइडर प्लांट, ये थूजा का प्लांट है। और ये हमारा क्रिसमस ट्री है, अरेलिया, बॉल अरेलिया, इसको भी मैंने अभी बाहर निकाला है। तो इस तरह से थोड़ा बारिश का पानी बिल्कुल मिले ऐसे हमको पॉट को रख देना चाहिए फ्रेंड्स। समय समय पर यदि आपके यहाँ बारिश हो रही है तो कंटिन्यू बारिश में तो बिल्कुल भी नहीं रखना है इंडोर प्लांट को। तो ये इस, इनकी मिट्टी थोड़ी सूख गई थी तो मैंने अभी सारे प्लांट्स को बाहर निकाला है। और बहुत तेज़ तो नहीं है बारिश, फिर भी ठीक ही ठाक हो रही है। और देखिए यहाँ पर भी मैंने निकाला हुआ है।
और ये सारे मेरे पोर्च गार्डन के प्लांट हैं। और देखिए, ये सबसे खूबसूरत मेरा फेवरेट प्लांट है हैंगिंग बास्केट के लिए, टेंगल हार्ट। बहुत खूबसूरत प्लांट होते हैं। और इस तरफ़ भी देखिए, ये सारे प्लांट चल रहे हैं। तो चलिए अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। छोटा सा शॉपिंग है, भिलाई गई थी अभी, तो मैंने वहीं से ये प्लांट लिया है। और बस का सफ़र होता है फ्रेंड्स, वापसी हम बस में आए हैं कल, तो थोड़े से प्लांट्स की हालत उतनी अच्छी नहीं लगेगी आप लोग को। जब मैंने ख़रीदा था तो बहुत अच्छे थे। और ये देखिए, ये बिगोनिया, मैंने दो बिगोनिया ख़रीदा हुआ है, एक वाइट और एक रेड। ये मुझे मिला है पच्चीस पच्चीस रुपए का, एक एक प्लांट पच्चीस पच्चीस रुपए का। कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है बिगोनिया का प्लांट। मेरे पास था पहले से ही, तीन कलर के थे, वाइट, पिंक और रेड, जिसमें से वाइट वाला ही बचा है इस साल, क्योंकि बारिश बहुत हुई है हमारे यहाँ, अभी भी हो रही है। और और एक मैंने ये पेंटास लिया है रेड कलर का, और मुझे लगता है ये कलर मेरे पास नहीं था, अब क्या पता कि दोनों सेम हो जाए। ये तो रेड है करके मुझे दिया गया है और ये मुझे थर्टी रुपीज़ में मिला है। ये भी बहुत इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है, पेंटास का जो प्लांट है वो। और बहुत सारे कलर्स में मिलते हैं, पर्पल भी था, पर्पल भी मुझे लेना था, लेकिन मैंने एक ही ये रेड वाला ही ख़रीदा है। पिंक और वाइट तो मेरे पास पहले से ही है। और ये आप देख रहे हैं वो टेबल कामनी है, देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये टेबल कामनी है। और इसका जो घना वाला प्लांट था वो भी पॉली बैग में लगा हुआ था, उसको सौ रुपये बताया। और ये थोड़ा सा है, इसमें ज़्यादा घना नहीं है, उसको पचास रुपये में मुझे दिया है नर्सरी वाले ने। और ये आप देख रहे हैं, ये देख रहे हैं, मैं इसको अलग से करके दिखाती हूँ। तो बस इतना सा प्लांट है और पचास रुपये में मुझे मिला है, देख रहे हैं ये बस इतना सा। और जो बाजू में आपको दिख रहा है वो गोल्डन साइप्रस है, जुनीफर भी बोलते हैं, गोल्डन जुनीफर। ये कटिंग है एक्चुअली, मैं पार्क गई थी तो वहाँ मुझे ये प्लांट दिखा तो मैंने कुछ कटिंग्स वहाँ से ले लिए और तुरंत ये पॉली बैग में दबा दिया है। तो I hope ये भी चल जाए, दो तीन कटिंग लगी हुई है इसमें। और सबसे जो मेरा फेवरेट प्लांट है विंटर का, वो मैंने लिया है। मैं अपने आप को रोक नहीं पाई जब मैंने ये दोनों प्लांट देखे तो। कैलेनकोई, कैलेनकोई का हाइब्रिड है ये, और पत्ते इसके ख़राब हो गए हैं। ये पिंक वाला है, देख रहे हैं, बहुत खूबसूरत रानी कलर। और ये चार इंच के पॉट में लगा हुआ है। और ये मुझे मिला है सौ रुपये का एक प्लांट। एक सौ बीस बोला नर्सरी वाले ने, लेकिन सौ रुपये में मुझे मिला है एक प्लांट।
इजीली कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट है, लेकिन यहाँ मेरे पास, मेरी फ्रेंड लोग के पास भी ये कलर नहीं है, नहीं तो मैं वहीं से ले आती इसकी कटिंग। बहुत इजीली इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है, तीन चार इंच की भी यदि आप लेते हैं तो। अब और अभी यदि आपको मिलता है इसका प्लांट कटिंग तो आप ज़रूर लगाएँ और इसको आप अभी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। दो कलर मैंने लिए हैं, एक ये वाला देख रहे हैं, ये भी पिंकिश वाइट है, ये प्योर वाइट तो नहीं बोल सकते। और ये भी पॉली इसमें लगा हुआ है पॉट में, नर्सरी पॉट है ये, चार इंच का पॉट। और ये भी काफ़ी हेल्दी प्लांट है, ये भी सौ रुपये मिला है। तो दो सौ रुपये में मुझे दो प्लांट मिले हैं और काफ़ी हेल्दी प्लांट है और बहुत अच्छे से ये चलने वाला। इसके जो फूल होते हैं वो लंबे समय तक प्लांट पर बने रहते हैं। विंटर का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है ये। तो इसको भी आप यदि नर्सरी से लेना चाहें तो अभी ले सकते हैं। और ये वाला प्लांट आप देखिए, फाइकस। फाइकस का मुझे बहुत शौक़ था। एक्चुअली मेरी फ्रेंड ने मुझे इसकी कटिंग भी दी थी, लेकिन वो नहीं चल पाई। और ये थोड़ा सा अलग फाइकस है, वेरीगेटेड है। वेरीगेटेड में आप भी आपको दो प्रकार के मिलेंगे, एक तो इस ये वाला और एक जो मुड़े हुए पत्ते होते हैं थोड़े से कर्ल वाला, वो फाइकस, वेरीगेटेड फाइकस में। और ये जो आप तीन कटिंग देख रहे हैं वो प्लेन फाइकस की कटिंग है। इसको भी मैं पार्क से लेके आई थी और तुरंत मैंने इसमें ग्रो कर दिया है। तो ये प्लांट मुझे साठ रुपये में मिला है। जो फाइकस का प्लांट है वो साठ रुपये में मिला है। तो यही मेरी छोटी सी शॉपिंग है। सात प्लांट मैंने ख़रीदे हैं, टोटल तीन सौ साठ रुपये मैंने पे किया है। और कुछ अपडेट भी देख लीजिए यहाँ पर। एडेनियम के जो बेबी प्लांट को मैंने शिफ्ट किया था डिस्पोजल गिलास में, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने पाउडर पफ की सीडलिंग करी थी, उसमें से एक प्लांट निकल रहा है और एक अडेनियम का बेबी प्लांट निकल रहा है। अडेनियम के भी बीज मैंने डाल दिए थे यहाँ पर, देख रहे हैं फ्रेंड्स ये। और एक पाउडर पफ का अभी कुछ भी अता पता नहीं है बीज का। और देखिए इतने सारे मैंने कैलनकोई के प्लांट ग्रो किए हुए हैं। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग, बाय।